फटे पुराने Table Cloth को आप कचरे में मत फेंकें। इसको आप अपने गार्डन में कैसे यूज कर सकते हैं आज की वीडियो में बताने वाली हूँ और अपने गार्डन के DIY planter के साथ अपने गार्डन को सजाने वाली हूँ, देखना। नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। देखिए ये वाला जो है ये काफ़ी पुराना Table Cloth है और बीच-बीच में फटा हुआ है और इसकी किनारे भी फटी हुई है और ये भी कुछ ऐसे ही वॉल के लिए लेके आई थी तो ये भी बचा हुआ था। तो आज मैं अपने गार्डन को भी डेकोरेट करूँगी, यानी जो मैं स्टैंड लेके आई थी उस पर अपने जो क्यूट से प्लांटर हैं उनको कैसे रखूँगी, आपको अपने DIY सारे ही प्लांटर दिखाने वाली हूँ। और अपना जो ये वाला एरिया है दीवार के साथ का है, इसको मैं डेकोरेट करने वाली हूँ। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहना, क्योंकि वीडियो में जो कुछ भी मैं अच्छा अच्छा दिखाने वाली हूँ वो लास्ट में ही आपको देखने को मिलेगा। तो आप वीडियो बिना स्किप करें एक एक चीज़ ध्यान से देखिए। देखिए ये वाला जो Table Cloth है ये पुराना है। ऐसे पुराने Table Cloth हो जाते हैं तो अक्सर हम ऐसे ही कूड़े में कचरे में फेंक देते हैं, तो ये तो कबाड़ में भी नहीं जाता है, इसको कचरे में फेंकना होता है। देखिए अगर आपके पास कोई भी स्टैंड है तो आप उसके ऊपर ये बिछा सकते हैं। ये वाला जो स्टैंड मैंने दिखाया था ये लोहे का है और ये मार्केट से मैं लेके आई थी। ये मैंने बाहर ही रखा है, यानी टेरेस पे रखा है, इस पे कोई शेड वगैरह नहीं है। तो जब भी कोई ओस पड़ेगी या बारिश आएगी तो इसका जरने का डर रहता है। तो अगर आपके पास ऐसा प्लास्टिक का Table Cloth है या कोई ऐसे टुकड़े हैं तो आप इनको ऐसे बिछा लें। देखिए ये तरीका तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, अगर आपके पास ऐसा स्टैंड है तो उस पर बिछा सकते हैं और इसकी वजह मैं बताऊँगी। और अगर आपके पास ये नहीं है तो भी आप कोई भी जैसे लकड़ी का बनाए कोई भी स्टैंड या टाइल्स का बनाए, उनके ऊपर भी ऐसा बिछा सकते हैं। देखिए गार्डन सुंदर दिखता है और हमारा जो ये स्टैंड है ये ख़राब नहीं होता, इस पर जर वगैरह नहीं लगेगा। तो आप देख ही रहे हो मैंने तीन टुकड़े कर लिए हैं और तीन टुकड़े करने के बाद इसके ऊपर ये बिछा दिया है। जब भी हम अपने प्लांटर में थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे तो पानी इस प्लास्टिक के जो ये है Table Cloth है इसके ऊपर से फिसल के नीचे चला जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं इसके ऊपर बड़े-बड़े गमले नहीं रखने वाली हूँ। अगर बड़े-बड़े गमले रखने हैं आपने तो ऐसे स्टैंड पे रखें जिसमें ड्रेनेज यानी ड्रेनेज का अच्छा सिस्टम हो, यानी ऐसे स्टैंड हो जिसमें पानी निकल जाए। तो देखिए इसमें मैं अपने क्यूट से प्लांटर रखूँगी, छोटे-छोटे जो कबाड़ से बनाए हुए हैं, और आपके साथ मैं शेयर करती रहूँगी। ये देखो ये, ये अपनी दही की डब्बियों से मैंने ब्यूटीफुल डोल बनाई है। ये अपने ये जो अपनी हार्पिक होती है, हार्पिक की बोतल से मैंने बर्ड्स बनाया है। ये शैम्पू की बोतल से मैंने ये छोटे-छोटे कबूतर बनाए थे दो, और ऊपर अपना ये पिग रखा ही हुआ है जो अपने तेल के कैन से बना था। तो एक एक DIY मैं आपके साथ शेयर करूँगी साथ साथ, और लास्ट में आपको सारा ही मेरा गार्डन दिखाने वाली हूँ।
देखिए, कबाड़ से जुगाड़ देखना है या DIY प्लांटर बनाने हैं, जीरो बजट में गार्डनिंग करनी है, टेरिस गार्डन डेकोरेट करना है या छोटे-छोटे कबाड़ से आपको क्यूट से प्लांटर बनाने हैं, तो आपको बहुत सारे आइडिया इस वीडियो में मिलेंगे। एक बार मैं ये रख देती हूँ और फिर आपको बिल्कुल ही डिटेल से दिखाऊंगी सारा कुछ मैंने क्या-क्या बनाया हुआ है और कैसे मैंने इस एरिया को सजाया हुआ है। देखो, दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ऊपर मैंने ये अपना बीच में पिग प्लांटर रख दिया है। इधर मैंने छोटे से ये कंटेनर आते हैं, जो पैकिंग के कंटेनर आते हैं, फूड कंटेनर, उनमें ये बोनसाई बनाया है। ये दही की डब्बी से मैंने छोटी-छोटी दो डब्बियों से डोल बनाई है और ऊपर मैंने इसमें जेड प्लांट की कटिंग ही लगाई थी। पीछे अपना ये हार्पिक की बोतल से मैंने बर्ड्स बनाया था, देखिए कितना क्यूट सा है। और इसमें जेड प्लांट की कटिंग लगाई थी, अच्छे से चल रहा है। ये छोटी-छोटी दो बोतलें, ऐसे प्लास्टिक की बोतलें होती हैं घर में, तो देखिए दो बोतलों से मैंने प्लांटर बनाए थे, दोनों में मैंने जेड प्लांट लगाया है। और ये पिग प्लांटर अभी हाल ही में बनाया है, ये तेल के डब्बे से बनाया है। और ये देखो, ये दो जोड़ा बनाया था मैंने और पीछे मैंने कप में भी ये जेड प्लांट लगाए हुए हैं। और कप के पीछे अपना एक पांडा प्लांटर है जो शैम्पू की बोतल से बना है। तो देखिए ये वाला जो मैट है, ये सॉरी ये Table Cloth है, इसकी वजह से इस पे जर नहीं लगेगा और जब भी हम अपने प्लांटर में पानी डालेंगे तो पानी आराम से निकल के नीचे गिर जाएगा। और वैसे भी ये जो प्लांटर है इनमें थोड़ा-थोड़ा ही पानी देना होता है, ज़्यादा पानी नहीं देना होता है। तो आप ऐसे अगर स्टैंड है तो छोटे-छोटे क्यूट से प्लांटर उन पर रख सकते हैं, बहुत ही प्यारे दिखेंगे और एक साथ में ही सुंदर दिखेंगे। और ये वाला जो मग है, मग का प्लांटर बनाया था। ज़्यादातर यहाँ पे जेड का कलेक्शन ही मैं आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए बोतलों में और ऐसे प्लास्टिक की चीज़ों में आप ये प्लांटर बना सकते हैं। अभी नीचे दिखाती हूँ आपको, ये वाला जो प्लांटर है ये है मुट्ठा प्लांटर, जो मुट्ठा हमारे हरियाणा में बैठने के काम आता है, सभी जगह होता है ये मुट्ठा। ये मैंने प्लास्टिक बोतल और चारों तरफ लकड़ियों से बनाया था। और ये अपना कबूतर भी बनाया था मैंने, ये पिजन, ये शैम्पू की बोतल से बनाया था। और ये देखो, ये कबाड़ में पड़ा हुआ था, साइड में प्लॉट में उठा के मैंने कलर करके और इसमें बोतल रख दी थी, मनी प्लांट लगी हुई, तो इसका भी रीयूज हो गया है। और ये तेल की बोतल थी और इसमें मैंने देखो ये टोपारी टाइप में बनाया है जेड प्लांट का। और ये प्लास्टिक बोतल से ही मैंने ये वॉल पुट्टी से खरगोश बनाया था। ये भी अपना शैम्पू की बोतल से बना है, कलांचों का प्लांट लगाया था। और यहाँ बीच में प्लास्टिक बोतल का प्लांट रखा है, ये अपना स्वान रखा है जो मैंने कंफर्ट की बोतल से बनाया था। तो दोनों ही साइड हमारे जोड़े के साथ बने हुए हैं। देखिए ऐसे भी आप बना सकते हैं, जेड प्लांट इनमें लग जाता है।
ये टूटा हुआ टिफ़िन था, इसमें भी मैंने ऐसे टुपारी बना दिया है। और नीचे वाले पोर्शन में आपको दिखाती हूँ क्या क्या रखा है मैंने। तो देखिए क्यूट से प्लांटर कितने प्यारे लग रहे हैं। और ये जो मैट है ये हमारा काम आ गया। ये बीच बीच में फटा हुआ था। अगर आपके पास भी ऐसा मैट है या थर्माकोल की सीट है, आप उसको भी स्टैंड के रूप में यूज कर सकते हैं। ये पूजा की मटकी थी, जब मैंने करवा चौथ किया था उस टाइम ये ये व्रत के कारण तब ली थी, तब ये मेरे घर में ऐसे ही रखी हुई थी। इनको भी मैंने रीयूज कर लिया है और ये प्लांट लगा दिए हैं। ये पानी की बोतल थी, देखिए ये कांच की बोतल, इसमें मैंने मनी प्लांट लगाया हुआ है। और ये भी मटकी मेरी यूज हो गई, इसमें मैंने कोलियस की कटिंग ही लगाई थी। तो ऐसे छोटे छोटे DIY को रखने के लिए आप अगर स्टैंड का यूज कर रहे हैं या कोई भी फट्टे का, लकड़ियों का या कुछ भी ऐसे कबाड़ से जुगाड़ कर रहे हैं, तो ये जो मैट होते हैं, ये Table Cloth होते हैं, ये हमारे काम आ जाते हैं। इसके ऊपर आप कोई ग्रीन मैट भी बिछा सकते हैं। देखिए ग्रीन मैट अगर हम लेके आते हैं तो वो थोड़ा सा महंगा पड़ता है, वैसे तो वो सुंदर बहुत ही दिखता है, बट अगर हम ऐसे ही Table Cloth पुराने पड़े हों तो उनका भी रीयूज़ कर सकते हैं। देखिए ये मेरा वेस्ट में ही पड़ा हुआ था, स्टोर रूम में कोई काम नहीं आ रहा था, लेकिन जैसे ही मैं स्टैंड लेके आई और एक भाई ने कमेंट भी किया था कि बाहर ये जर जाएगा, अगर आप इसको अंदर रखेंगे तो सही रहेगा। और उस भाई ने ये भी बताया था कि मेरा तो अंदर रखा हुआ है, मैंने बाहर नहीं रखा है। तो तभी मेरे को लगा कि इसके ऊपर कुछ ना कुछ बिछाना चाहिए, या तो आपके पास कोई प्लेटें हों, जैसे ये छोटे छोटे पोट रखने के लिए कुछ ऐसी प्लेटें हों, उनके ऊपर रखें, या फिर आप ऐसे मैट वगैरह बिछा के रख सकते हैं। ये वाले जो मैट है आप कोई भी फ्री के स्टैंड पे बिछा सकते हैं, तो आपका वो जो भी कबाड़ है वो दिखेगा भी नहीं। और ये देखो मैंने तो इस स्टैंड पे बिछा लिया है, मेरा ये काम आ गया है। अगर आपके पास भी पुराना Table Cloth है तो आप ऐसे ही यूज कर सकते हैं। स्टैंड नहीं है तो आप कोई भी अगर फ्री का स्टैंड बना रहे हैं लकड़ी से, कोई टाइल से, तो उस पर भी बिछा सकते हैं। और यहाँ पे देखो ऐसे लकड़ियों से ही मैंने ये हैंगिंग प्लांटर के लिए जुगाड़ बनाया था। और ये अपनी मटकी छोटी सी टूटी हुई छलनी थी मेरे पास, ये प्लास्टिक की, इसका भी मैंने हैंगिंग प्लांटर बना लिया था। तो देखिए यहाँ पे ये पाम का पौधा रखा हुआ है और साइड में छोटी-छोटी ये बोतलें रखी हुई हैं, इनको मैं अभी हटाऊंगी। और ये पाम है, इसको भी मैं उधर सेट करूंगी। तो अभी मैं आपको इतना ही करके दिखाया है, आगे का मैं सेट करके आपको पूरा ही दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है छोटी-छोटी बोतलों को मैंने हटा दिया है और टाइम भी काफ़ी हो चुका था। और पाम के मैंने दोनों पौधे यहाँ पे रख दिए हैं साथ में ही, दीवार के साथ में। अभी मैं आपको देखो जो इधर का एरिया है यही दिखाती हूँ और साइड में आप मेरा जो गार्डन है छोटा सा वो भी दोबारा से मैं डेकोरेट करूँगी, दोबारा से उनके लिए फ्री का स्टैंड बनाऊँगी। तो यहाँ पे तीन गमले मैंने रख दिए हैं और देखिए मेरा जो ये दीवार वाला जो एरिया है कितना प्यारा बन गया है। छोटे छोटे क्यूट से प्लांटर मेरे यहाँ पे रखे गए हैं सारे और यहाँ थोड़ी बहुत धूप भी अब आती रहेगी और इनको छाया भी मिलती रहेगी और सर्दी से भी बचे रहेंगे, ये स्टैंड के नीचे रहेंगे तो। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैंने आपको अपने DIY planter भी दिखाए हैं, डेकोरेट करके ये एरिया भी दिखाया है और फ्री का स्टैंड भी दिखाया है और जो Table Cloth होता है पुराना फटा पुराना होता है उसका भी रीयूज़ बताया है। और ये मेरा गार्डन है, इधर का एरिया भी मैं आगे आपको डेकोरेट करके दिखाऊंगी। तो चैनल से आप जुड़ जाएं, अगर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बहुत सारे ढेरों जुगाड़ मैं लाने वाली हूँ, तो ज़रूर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you friends.